हेलो स्टुडेंट प्रिविएस वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने ट्रीगो इन्वर्स ट्रीगो इनिक्वालिटी डिसकस की थी इस वीडियो में हम एडिशनल कंडिशन बेस्ट क्वेस्ट करेगे लाइक फर्स्ट क्वेशन है आपका सपोज आप लोगों को क्वेशन में ऐसा गिवन है 10 इन्वर्स X प्लस 10 इन्वर्स X प्लस 10 इन्वर्स Y प्लस 10 इन्वर्स Z इक्वल्स तो पाई देन वेल्यो आफ एक्स प्लस Y प्लस Z ओके और यहां पे औप्शन है आपके X,Y,Z 2X,Y,Z 3X,Y,Z और 4X,Y,Z और D नन अप दिस ओके इस क्वेशन को आप दो तरह से एंडल कर सकते हैं और फॉस्ट आपको जो कंडिशन गिवन है वो लिखो 10 इन्वर्स X प्लस 10 इन्वर्स Y प्लस 10 इन्वर्स Z इक्वल्स तो पाई इसको अल्फा कंसिडर कर लो इसको बीटा और इसको गामा यानि 10 इन्वर्स X इक्वल्स तो अल्फा देन X is equal to 10 अल्फा X is equal to 10 अल्फा 10 इन्वर्स Y is equal to beta Y is equal to 10 beta 10 इन्वर्स Z is equal to 10 inverse Z is equals to gamma गामा और यहां पर आलफा बीटा गेमा बिलोंस टू माइनस पाइबाई टू प्लस पाइबाई टू क्यूंकि अलफा बीटा गेमा किसके सामने लिखे यानि उसकी रेंज में होने चाहिए यानि आपकी एक्विशन अब ऐसे हो जाएगी अलफा प्लस बीटा प्लस गेमा इक्वल्स टू पाई अलफा प्लस बीटा इज इक्वल्स टू पाई माइनस गामा टेन अटेज करो दोनों सेट तेन अलफा प्लस बीटा इज इक्वल्स टू टू पाई माइनस गामा यहां पर होगा टेन अलफा प्लस टेन बीटा ओन माइन 10 alpha into 10 beta 10 pi minus gamma minus 10 gamma second quadrant value रख दो x plus y upon 1 minus xy equals to minus z okay cross multiply कर दो cross multiply करने पर x plus y x plus y minus z plus xyz okay यहां पर x plus y plus z is equals to xyz okay second method second method अप लोग assume कर लो 10 inverse x 10 inverse y plus 10 inverse z इसे तीन एंगल assume कर लो जिसका addition pi हो आप लोग ऐसे assume नहीं कर सकते 2 pi by 3 pi by 3 और 0 यह addition pi होगा लेकिन इसको 2 pi by 3 आप क्यों assume नहीं कर सकते कंसिडर नहीं कर सकते क्योंकि 10 inverse की maximum value tends to pi by 2 होती है ओकि यानि यह pi by 2 से ज्यादा assume आप लोग नहीं कर सकते okay simple एक बात बोलो मैं आप लोगों को तीनो pi by 3 ले लो pi by 3 pi by 3 pi by 3 okay 10 inverse x 10 inverse x equals to 10 inverse y plus 10 inverse z equals to pi by 3 यह pi हो जाएगा okay यह तीनों आपने pi by 3 consider कर लिए okay 10 inverse का answer कब pi by 3 आता है x की value आप क्या रखोगे और y क्या रखोगे z क्या रखोगे root 3 रखने पर यह pi by 3 देगा okay अब equation में रख दो आप लोग आपका question क्या था x plus y plus z इसमें रख दो यह value और root 3 root 3 3 root 3 अब option में रख दो okay यह option में answer आएगा 3 root 3 दिख रहा है b option में 6 root 3 c option में 4 3 012 root 3 और d तो none है और कोई दो option आपके same आ जाते है दिन आप लोग यह change कर देना angle okay अगर किसी दो answer का option की value same आई तो यह consider किया हुआ angle change कर देना ऐसे भी आप equation कर सकते हो okay एक और question पे बात कर सकते है और 10 10 next question है second 10 by 4 plus half cos inverse a by b plus 10 and pi by 4 minus half cos inverse a by b इसकी value निकाल नहीं है आप लोगों को और option है आपके 2b by a 2a by b 2a by b 2b by e b by a c by a okay मैंने क्या बोला था ncrt में आई टी अप में ब्रेकेट में आपको inverse trigger दिखे उसके equals में आप लोग थीटा कंसिडर कर लो थोड़ी देर के लिए इसको थीटा कंसिडर कर लो cos inverse a by b is equals to theta where theta where cos theta is equals to a by b okay वो theta belongs to कहां से कहां होगा 0 to pi cos inverse की range में होगा okay अब आपका question यासे हो जाएगा 10 by by 4 plus theta by 2 plus 10 by by 4 minus theta by 2 okay 10 alpha plus beta 10 alpha minus beta 10 by by 4 plus 10 theta by 2 1 minus 10 by by 4 into 10 theta by 2 plus 10 by by 4 minus 10 theta by 2 upon 1 plus 10 by by 4 into 10 theta by 2 okay यह होगा 1 plus 10 by by 4 into 10 theta by 2 okay plus 10 theta by 2 1 plus 10 theta by 2 1 minus 10 theta by 2 plus 1 minus 10 theta by 2 upon 1 plus 10 theta by 2 okay cross multiply कर दो 1 plus 10 theta by 2 का all square plus 1 minus 10 theta by 2 का all square upon 1 minus 10 theta by 2 यह plus B यह minus B okay अब numerator में simplify करो आप लोग इसका first term 1 इसका first term 1 यानि 2 last term 10 square theta by 2 10 square theta by 2 2 times 10 square theta by 2 middle term cancel हो जाएगा 2 times 1 plus 10 square theta by 2 upon 1 minus 10 square theta by 2 ok ok 2 को सेट ठीटा कि को स्थेटा की वैल्यू एबाई बी यानि सेट ठीटा भी बाई ए ओके अब अब लोग सेकंड में यह और भी एजूम करो कोई भी वैल्यू एजूम मत करना सपोज यहां पर कॉस इनवर्स लिखा है तो आप लोग ऐसे वैल्यू कंसिडर करना जिसे और इद बोल सकते हो sir pi by 4 root 3 by 2 लिखा है तो भी आप लोग बोल दोगे sir pi by 6 तो यह ही assume कर लेते हैं यानि मैं यहाँ पर assume करता हूँ e is equals to root 3 and b is equals to 2 आप लोगों को ऐसी value consider करनी है जिससे ITF यानि inverse trigger function की original value आप लोगों को पता होनी चाहिए यानि cos inverse root 3 by 2 क्या होगा cos inverse root 3 by 2 pi by 6 यानि आपका question यासे हो जाएगा 10 pi by 4 plus half into pi by 6 plus 10 pi by 4 into minus half into pi by 6 यानि यह 45 plus 50 यानि यह 1060 हो जाएगा 1060 plus यह हो जाएगा 1030 यानि root 3 plus 1 by root 3 4 by root 3 यानि यह question में रख दिया आप option में रख दो आप लोग first option में रख दो यह 2a by b 2a by b यह कितना है यानि 2 root 3 by 2 b option में रख दो 2 into 2 by root 3 c option b by a 2 by root 3 d option sorry यहाँ पर c by a नहीं d option a by b ok d option a by b root 3 by 2 ok कौन सा answer question के साथ में रख होता है यह वाला b यानि आपका answer आएगा 2b by a copy ok student next question पर बात करते है next question sin inverse x sin inverse x plus sin inverse y plus sin inverse z equals to pi ok or x raise to 4 plus y raise to 4 plus z raise to 4 plus 4 x square y square z square equals to k into x square plus y square plus y square plus z square plus z square into x square then find the value of k ओके ये equation आप इसको alpha बोलोगे इसको beta बोलोगे इसको gamma consider करोगे alpha plus beta plus gamma is equals to pi then alpha plus beta is equals to pi minus gamma फिर दोनों side आप लोग sign attach करोगे थोड़ा lengthy हो जाएगा ओके इससे अच्छा है आप लोग ऐसे angle assume कर लो कि जैसे इन तीनों का sum pi आना चाहिए ओके यहाँ पर मैं sin inverse x plus sin inverse y plus sin inverse z ओके तीनों को pi by 3 assume कर लो आप लोग यह भी चलेगा या फिर sin inverse को मैं pi by 2 assume कर सकता हो क्योंकि sin inverse की range में pi by 2 include होता है ओके इसको pi by 2 इसको pi by 2 और इसको मैं 0 consider कर लेता हो ओके sin inverse x का answer pi by 2 कब होगा when x is equal to 1 और sin inverse y pi by 2 कब होगा when y is equal to 1 और sin inverse का answer 0 कब होगा when z is equal to 0 यह तीनों value इसमें रख दो यहाँ पर 1 plus 1 बाकी यानि सारी value इसमें रख दो 1 plus 1 k into in bracket 1 यानि k की value आजाएगी 2 ओके अब pi by 3, pi by 3 भी रख सकते हो लेकिन यह value ज्यादा easy रहेगी ओके next question पर बात करते है third question fourth sin inverse x sin inverse x plus sin inverse y plus sin inverse z equals to pi x into 1 minus x square y into 1 minus y square z into 1 minus z square equals to value आपको निकालनी है x, y, z x, y, z 2, x, y, z 2, x, y, z c 4, x, y sorry 3, x, y, z और d 4, x, y, z ok, यहाँ पर आप लोग उपर value जो consider की है वो नहीं कर सकते sir, क्यूँ? z is equals to 0 पर सारे option सेम हो जाएगा देखो यहाँ पर z is equals to 0 पूट कर दो सारे option सेम हो जाएगे तो कौनसी value consider करें? pi by 3 इसको pi by 3 बोल दो यह pi by 3, यह pi by 3 यह value pi by 3 कब होगी? x is equals to root 3 by 2 पे यह value pi by 3 कब होगी? y is equals to root 3 by 2 पे ok, x, y, z की value root 3 by 2 पहले equation में रख दो फिर option में रख दो answer आजाएगा यहाँ फिर हमारा वही method use करते हैं इसको आप लोग alpha consider कर लो यह आपका alpha यह आपका beta यह आपका gamma and alpha beta gamma belongs to alpha beta gamma belongs to minus pi by 2 to plus pi by 2 ok, इससे ज्यादा नहीं ले सकते और इससे कम नहीं ले सकते आप लोग ok, यानि यहाँ पे sin inverse x is equals to alpha x की value क्या होगी? sin alpha sin inverse y is equals to beta y is equals to sin beta sin beta and sin inverse z is equals to gamma z is equals to sin gamma ok, यह y है और यह gamma है आप लोग देख लेना अपनी तरह से lhs में रख दो sub value और कुछ नहीं करेंगे हम लोग x into root 1 minus x square y into root 1 minus y square plus z into root 1 minus z square ok, यहाँ पे रख दो, यह क्या होगा? x sin alpha ok, यह root 1 minus sin square alpha plus sin beta ok, sin beta root 1 minus sin square beta यह होगा sin gamma root 1 minus sin square gamma ok, यहाँ पे sin alpha 1 minus sin square यानी cos square cos square का root mod cos alpha यह mod cos alpha sin beta mod cos beta plus sin gamma mod cos gamma लेकिन alpha beta belongs to minus pi by 2 to plus pi by 2 यानी 1st and 4th quadrant 1st and 4th quadrant में cos always positive होता है यानी mode remove हो जाएगा आप से multiply कर दो और into 2 कर दो यानी 2 sin alpha into cos alpha इसकी value आ जाएगी plus क्यूंकि 1st and 4th quadrant है इसलिए यहाँ पे हो जाएगा sin 2 alpha plus sin 2 beta plus sin 2 gamma और यह identity आप लोगों ने 11th में study की थी इसका answer क्या था 4 sin alpha sin beta यहाँ sin beta sin gamma 2 x y z ओके next question पे बात करते हैं cos inverse a 5th question cos inverse a plus cos inverse b plus cos inverse c equals to pi then value of a square plus b square plus c square a square plus b square plus c square plus 2 a b c ओके आप लोग consider करके भी यह question कर सकते हो इसको मैं alpha consider करता हूँ यह beta और यह gamma ओके यहाँ यहाँ पे alpha plus beta plus gamma क्या होगा pi alpha plus beta is equals to pi minus gamma ओके cos inverse a is equals to alpha then alpha की value दोनों साइट पहले तो cos यहाँ पे attach कर दो cos alpha plus beta into cos pi minus cos alpha plus beta यानी cos a alpha into cos beta plus sin alpha into sin beta minus cos gamma यह होगा ओके यहाँ से cos alpha equals to a cos beta equals to b और cos gamma equals to c ओके यह हो जाएगा a b sin alpha क्या होगा root 1 minus a square कैसे sin alpha को root 1 minus cos square लिख सकते हैं ओके इसको root 1 minus cos square b टा लिखो और यह हो जाएगा minus c ok a b plus c root 1 minus a square into root 1 minus b square दोनों सेट स्क्वेरिं कर दो आप लो a b plus c का all square is equals to 1 minus a square into 1 minus b square ok यहाँ पर a square into b square plus 2 a b c plus c square ok 1 minus a square minus b square plus a square into b square ok यह cancel यानि a square plus b square plus c square plus 2 a b c plus 2 a b c equals to 1 यहाँ पर इसको pi by 3 यह pi by 3 यह pi by 3 assume करके भी आप यह equation कर सकते हो इसको pi by 3 consider करोगे तो a की value आएगी half b की भी half और c की value भी half यहाँ पर रख देना वो नहीं आएगा copy ok student next question पर बात करते है question 6 question 6 cos inverse x by a plus cos inverse y by b equals to alpha then x square upon a square plus y square upon b square minus 2 x y upon a b into cos alpha की value निकालो ok और option आपके है ea sin square alpha b2 sin square alpha c3 sin square alpha d 4 sin square alpha ok ncrt में अइन्या को अब जरी भीटा 10 inverse alpha plus 10 inverse beta के formula आप लोगों को लिखवा यह थे मैंने वैसे ही जे डबली में cos inverse alpha cos inverse beta sin inverse alpha sin inverse beta सारे formula अवेलेबल है लेकिन हम सब याद नहीं रखेगे क्योंकि हमारे पास technique है sin inverse को cos inverse में convert करने की ओके इसलिए यहाँ पे cos inverse plus cos inverse का formula क्या है वो मुझे पता लेकिन इस type के equation को आप लोगों को कैसे handle करना है वो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पे सपोस्पोस आप लोगों को ऐसे दो inverse trigon function का addition given है और कोई equation given है आप लोग क्या करना इस question में दोनों साइट cos attach कर देना देखो यहाँ से cos of cos of cos inverse x by a plus cos of sorry cos of cos inverse x by a plus cos inverse y by b okay equals to cos alpha अब यहाँ से इसको आप लोग थोड़ी देर के लिए alpha consider कर लो और इसको थोड़ी देर के लिए beta लिखना नहीं ऐसे यहाँ यहाँ पे कौन सा formula अपले होगा cos alpha plus beta का cos alpha plus beta का formula cos alpha cos alpha cos beta cos beta plus sin alpha sorry minus minus यहाँ पे क्या आएगा minus sin alpha sin alpha cos inverse x by a okay sin beta sin beta क्या होगा sin beta यहाँ पे sin cos inverse y by b okay cos alpha okay यहाँ पे तो यह दोनों remove हो जाएगे लेकिन आप इसको कैसे remove करोगे देखो sin of इसको sin inverse में आप लोग कनवर्ट कर दो root 1 minus ऐसे हो जाएगा root 1 minus x square by s square पता है ना आप लोगों को यहाँ पे cos inverse की जगा पे sin inverse लिखोगे क्या था cos inverse x is equals to sin inverse root 1 minus x square यहाँ पे x की जगा पे x by a हो okay ऐसा लिख दो cos of cos inverse x by a cos of cos inverse y by b यहाँ पे sin of sin inverse root 1 minus x square by a square okay sin of sin inverse root 1 minus y square by b square cos alpha okay function and inverse function remove कर दो यहाँ से x by a into y by b minus root 1 minus x square by a square into root 1 minus y square by b square equals to cos alpha okay now cos alpha इदर और squaring कर दो दोनों साइड x y upon a b minus cos alpha का square और यहाँ पे हो जाएगा 1 minus x square by a square to 1 minus y square by b square okay above x square by a square upon a square by b square minus 2 x y cos alpha upon a b plus cos alpha 1 minus x square by a square minus y square by b square plus x square into y square upon a square upon b square यह cancel okay यह minus वाले term इदर x square by a square minus 2 x y cos alpha upon a b plus y square by b square equals to 1 minus cos square alpha equals to यह हो जाएगा sin square alpha okay यह question आप दूसरी तरह से भी कर सकते हो कैसे यहाँ पे x की value आप लोग root 3 एजिम कर लो a की value 2 b की value भी 2 y की value 1 okay आप कोई भी value एजिम कर सकते हो यहाँ नहीं मैंने यहाँ पे root 3 और 2 एजिम किया है वहीं एजिम करो लेकिन आप लोगों को value पता होनी चाहिए okay cos inverse root 3 by 2 क्या होगा alpha एजिम नहीं करना है cos inverse root 3 by 2 यहाँ पे होगा यह 30 degree यह 60 degree यानि alpha आएगा 90 degree अब सारी value पहले question में रख दो फिर option में रख दो ऐसे भी आप लोग कर सकते हो ऐसे question try करो आप लोग okay second question है cos inverse x इस type का minus cos inverse y by 2 equals to alpha then 4x square minus 4xy cos alpha plus y square option यह वाले ही okay equation try करो आप लोग okay student next formula पे बात करते है 10 inverse का nth term का addition है 10 inverse x1 plus 10 inverse x2 plus 10 inverse x3 up to 10 inverse xn इसका answer आएगा 10 inverse यह सारे positive होने चाहिए x1 x2 यह सारे positive होने चाहिए xn okay s1 minus s3 plus s5 minus अब तो आगे ऐसे चलता रहेगा 1 minus s2 plus s4 minus s6 okay अभी यह s1, s2 वो क्या है s1 यानी x1 plus x2 plus x3 up to xn single की पेर में addition sum of fruits one types s2 यानी double की पेर बनाओ आप लोग x1, x2 x1, x3 x1, x4 फिर x2 के साथ x2, x3 okay जितनी double की पेर है उन सारी पेर का addition कितनी होगी nc2 okay s3 यानी triple की पेर x1, x2, x3 x1, x2, x4 okay सारी triple पेर वैसे ही sn is equal to x1 plus x2 plus x3 x4 up to xn okay इस formula बेस पे equation करते है हम लोग okay equation है if if x1 x2 x3, x4 x3, x4 are the roots of the equation are the roots the roots of the equation of the equation x raise to 4 minus x cube sin2 beta sin2 beta plus x2 cos2 beta minus x cos beta minus sin beta equals to 0 ये value ये value इसके root से then find the value of then find the value of 10 inverse x1 10 inverse x2 10 inverse x3 10 inverse x4 okay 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 पहले तो equation लिखते हैं x raise to 4 x3 sin2 beta plus x2 cos2 beta minus x cos beta minus sin beta इसके root x1 x2 x3 x4 okay s1 क्या होगा s1 यानि sum of root x1 plus x2 plus x3 plus x4 minus b by a minus b by a यानि ये होगा sin2 beta okay s2 यानि pair में sum करना है आपको यासे x1 x2 x1 x3 x1 x4 x1 x4 x2 x3 x2 x4 x2 x4 or x3 x4 okay e minus b by e ea c by e c by e यानि cos2 beta okay s3 triple की pair में x1 x2 x3 x1 x2 x4 x2 x3 x4 x1 okay अब कोई pair x1 x2 x2 x3 X4 यह होगा E by A यानि यह होगा minus sine beta minus sine beta ओके अब question में तो कुछ नहीं है 10 inverse X1 plus 10 inverse X2 plus 10 inverse X3 plus 10 inverse X4 formula बोलो 10 inverse X1 minus X2 OK X5 तो होगा नहीं इसमें 4 तकी है इसलिए maximum 4 तकी आएगा 1 minus X2 plus X4 X6 नहीं आएगा OK 10 inverse X1 बोलो X1 sine 2 beta sine 2 beta minus X2 कहां गया cos 2 beta cos 2 beta OK 1 minute I check question X raise to 4 minus sine 2 beta cos 2 beta cos beta minus sine beta OK का फोर्मुला 2 sin beta into cos beta minus cos beta यहां पे 2 sin square beta 1 minus cos 2 beta का और यहां पे sin beta 10 inverse cos beta common 2 sin beta minus 1 और sin beta common 2 sin beta minus 1 ओके अब यहां पे 10 inverse cos beta cos का अब क्या लिख सकते हो 10 pi by 2 minus beta यानि आपका अंसर आएगा pi by 2 minus beta कोपी कोपी